इन दिस लेक्ट्चर विल डिसकस सॉफफिर इंजिनिरिंग इस ए लियर्ड टेक्नोलजी यहां पर अगर हम देखें तो आपको जो है वो चार लियर्ड दिखनी होंगी सबसे पहले है कॉलिटी फोकस देन प्रॉसस मॉडल मैथर्ट और फिर टूल्स तो अगर हम सॉफिर इं मैयार है वो अच्छा होना चाहिए तो कॉलिटी को एजस करने के लिए कॉलिटी के को देखने के लिए हमारे पास जो है बहुत सारी फिलॉसफिज मौजूद हैं जैसे के टोटल कॉलिटी मेरेजमेंट सिक्स सिग्मा एंड सिमिलियर फिलॉसफिज तो यहां पे अगर मैं मैं तो बिल्डी बनाने के लिए तो अगर कॉलिटी इस तो भी ऐوبिल्डी रॉकस है वह उन चॉपकस वह उन चाह्तानह वह उता है तो हम कह सकते हैं कि आपके पास the bedrock that supports software engineering is a quality focus कि हमारे पास software engineering जिस चीज के उपर फड़ी होती है जिस चीज के उपर लाय कर रही होती है वो है quality focus कि सबसे पहले हमारे पास overall software engineering के अंदर जैसे कि हमने देखा कि software engineering is the application of a systematic discipline quantifiable approach to the design, development, maintenance and operation of software तो यहां पर यहां पर जो हम overall software engineering के अगर हम देखें बुनियाद देखें वह बुनियाद जो है वह सबसे पहले हमें देखना है कि client organization है उसको किस मयार की चीज चाहिए उसको जो है उसके अंदर जो dependability का factor है वह क्या है reliability कि इतनी required है availability क्या required है आपके security के क्या issues है safety के क्या issues है capability है usability है installability है maintainability है तो यह तमाम चीजें हम लोगों ने पिछले lectures में भी discuss किया कि हमारे पास quality है उसको हमें focus करते हुए software को बनाना होता है फिर जैसे के अगर मैं construction की example लूँ कि हमने कहा सबसे पहले तो आपके हो गई कि आपके बिल्डिंग जिस चटान पर खड़ी है फिर उसके बाद आपके बिल्डिंग की एक foundation होती है जो कि इस building को जोड़े रखती ह आपके बिल्डिंग की इमारत खड़ी होती है उसके लिए बेसिक बिल्डिंग को जोड़ के रखती है उसी तरीके से हमारे पास software engineering को चीज जोड़ती है वो है process model कि हमने मैयार को focus करते हुए फिर हमने जो है देखा कि किस मैयार की product बननी है किस nature की product है उसको देखते हुए ह वो software engineering की foundation है तो इसमें हम क्या चीज देख रहे होंगे कि क्या activities perform होने है क्या actions perform होने क्या phases perform होंगे वो linear sequential होंगे या वो evolutionary होंगे या वो iterative होंगे या वो incremental होंगे तो किस तरीके से हमारे पास यह process model कौन सा process model जो हो चूज किया जाएगा तीसरी चीज अगर हम देखें तो ज basic foundation की बात के फिर foundation तो हमें हमने का कि जो पूरी building को जोड़े रखे फिर उस पूरी building के अंदर जो काम का तरीके कार है वो क्या होगा और उस काम को तरीके कार के लिए हमें कुछ tools required होंगे तो और उनके इलावा जाहर सी बात है कोई ना कोई रोल असाइन होंगे कि उन methodologies को क करने वाले लोग हैं या उन tools को स्कमाल करने वाले कोई ना कोई रोल होंगे उसी तरीके से software engineering के अंदर जैसे हमने पहले quality focus discuss किया तो quality focus में हमने देखा कि quality focus क्या है quality focus हमने कहा is the bedrock that supports software engineering और फिर हमने process model की बात की तो process model हमने कहा कि वो क्या है वो हमारे पास एक पूरी foundation provide करता है जो कि एक glue का का काम कर रहा है तो software engineering के अंदर इन चारों layer को जो चीज़ जोड़ी हुई है वो process model है तो process model के अंदर process model में ही अगर हम देखें तो इन process model में हमने जो है वो activities हमने define कर ली हमें पता है कि वो flow में वो काम करेंगी मगर हमें यह मजीद अगर हम उसकी detail में चले जाए कि वो जो जो भी processes हम follow कर रहे हैं उनके जो phases हैं तो different phases में जो let's suppose communication है तो communication के लिए जो है वो प्रोटो कोल इस्तमाल किये जाएंगे methods of requirement gathering क्या होंगी तो आपके पास जो है वो different methods के अंदर हम different methodologies या how to's को हम discuss कर रहे होंगे कि कोई काम कैसे करना है अगर हम communication कैसे करनी है design करना है तो कैसे करना है modeling करनी कैसे करनी है program construction कैसे करनी है testing कैसे करनी है support provide करनी है अगर maintenance है तो maintenance बेशक करनी है process model का हिस्सा है तो maintenance का जो है वो तरीकेकार क्या होगा उसके अलावा आपके पास अगर हम कह रहे हैं कि software delivery है deployment है तो deployment के लिए conversion techniques क्या इस्तमाल की जाएंगी क्या methodology इस्तमाल की जाएंगी तो वो तमाम चीजें हमारे पास methods के अंदर how to's में आ जाएंगी तो process हबसे पहले हमारे पास जो हम देखें तो आगे quality focus then हमने देखा कि process model फिर उन process models में हम यह देख रहे हैं कि हमारे पास उन चीज़ों को कैसे करना है तो हमने देख लिया कि मैयार क्या है किस मैयार को focus करना है क्या हमें process model चूज करना है फिर हमने कहा कि उस process model में काम को कैसे कैसे किया जाएगा वो हमारे पास methods में हम देखेंगे तो methods में अगर हम देखें तो इसके अंदर हम बगाईदा हर जो है वो basic area को हम देख रहे होंगे जैसे के communication हो गया analysis हो गया design, modeling, program construction, testing, support and so on फिर हमें इन तमाम चीज़ों को इस methods को follow करने के लिए हमें कुछ tools की मदद होती है अब वो tools जैसे के construction site पे देखें तो वो tools अलग होंगे software की construction की जब हम बात करते हैं overall software engineering के domain में अगर हम बात करें तो चाहे वो requirement analysis हो चाहे वो design हो चाहे वो development हो टेस्टिंग हो तो हमें बहुत सारे computer-aided software engineering tools का साहरा लेना पड़ता है जो के हमें help करते हैं एक helping head provide करते हैं हमारे काम को असान बनाने के लिए तो यह हम देखें तो यह पूरी पूरा concept है के software engineering हमारे पास एक layer technology है इसके अंदर ये तमाम चीज़ें शामिल हैं कि आपके पास इसको मैं बिल्कुत simplify words में कहूं तो हमारे पास हमें quality को focus करना है मयार को focus करना है और देखना है कि क्या process model उस project के लिए choose किया जाएगा और साती साथ हमारे पास देखा जाएगा कि उसमें काम कैसे होगा तो हम कुछ ना कोई methodology define करेंगे और उसके साथ कोई ना कोई tools भी हमारे पास होंगे कि हम इसके लिए किन tools का सहारा लेंगे और अगर इन चारों के इलावा भी हम देखें तो एक और layer या हम कह सकते हैं कि एक और चीज जो इसमें add की जा सकती है या कहा जा सकता है कि इन चारों के साथ एक और चीज की जो हमें जूरत पड़ती है वो है rolls की कौन से rolls होंगे जो के इन के उपर काम करेंगे different तो अब तक इतना ही फिर समय नेक्स लेक्चर में